आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं रॉक साइकिल। देखो रॉक साइकिल एक बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है, यूपीएससी के एग्जाम्स में भी पूछा जाता है, स्टेट पीसीएस में भी पूछा जाता है, सारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में रॉक से चार से पाँच नंबर का मेंस में भी आता है। अपनी एनसीईआरटी में भी हमें रॉक साइकिल से काफी सारी चीजें देखने को मिलती हैं। तो डिस्कस करते हैं रॉक साइकिल आखिर होती क्या है, हम रॉक साइकिल में इतना कंफ्यूज क्यों रहते हैं, ठीक है। अब अगर आप आगे चल के देखते हैं तो हमें तीन तरह की रॉक्स देखने को मिलती हैं। एक होती है आपकी इग्नियस रॉक, एक होती है सेडिमेंट्री रॉक, एक होती है मेटामॉर्फिक रॉक। यहाँ तक हम सभी लोग लगभग जानते हैं, उसके आगे का मैकेनिज्म थोड़ा हमें समझना होगा। तो अब अगर हम समझेंगे तो इग्नियस रॉक हमें कुछ इस प्रकार की दिखाई देती है, जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है। ये सारी हमारी लगभग इग्नियस रॉक्स हैं, इन्हें हम प्राइमरी रॉक्स भी बोलते हैं। इसका रीजन क्या है, अब फिर वही क्वेश्चन है, यूपीएससी एक स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन पूछ लेता है कि प्राइमरी रॉक, प्राइमरी रॉक मतलब क्या है, ये फर्स्ट टू कम अप है, मतलब ये हमारी cooling and solidification of lava से बनती है। कौन सी, इग्नियस रॉक्स, ठीक है। जब इग्नियस रॉक्स के बाद हमारी जो सेकेंडरी रॉक है वो हमारी कौन सी होगी, सेडिमेंट्री। तो ये दोनों ही दोनों क्या होती हैं आपकी, ये दोनों ही रॉक्स आपकी क्या है बेसिकली सेकेंडरी रॉक। तो प्राइमरी रॉक अपनी कौन सी हो गई, इग्नियस रॉक, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हुआ। अब जो ये आप पिक्चर देख रहे हो ना, ये थोड़ी सी आपको इस तरीके की दिख रही है। इसका रीजन क्या है कि अगर आप सबसे पहले इग्नियस रॉक को देखेंगे तो इग्नियस रॉक हमारी क्या होती है, इग्नियस रॉक हमारी कैसे बनती है, by the cooling and solidification of lava. Lava के कूलिंग और सॉलिडिफिकेशन से हमारी कौन सी रॉक बनती है, इग्नियस रॉक। उसके बाद हमारी कौन सी रॉक बनती है, सेडिमेंट्स इकट्ठे होते हैं, सेडिमेंट से हमारी कौन सी रॉक बनती है, उसका आंसर होगा सेडिमेंट्री रॉक। और सेडिमेंट्री रॉक के बाद हमारी कौन सी रॉक बनती है, मेटामॉर्फिक। अब मैंने यहाँ इसको सिंपल वे में बता दिया, लेकिन जब हम अगले स्लाइड पर जाएँगे तो उसमें पूरा मैकेनिज्म समझ में आएगा कि ऐसा क्यों हो रहा है, ठीक है। तो अभी जस्ट आप इतना देखो, इग्नियस रॉक, इग्नियस रॉक से सेडिमेंट्री, सेडिमेंट्री से मेटामॉर्फिक और इग्नियस से भी मेटामॉर्फिक, तो दोनों से ही क्या बन रही है आपकी मेटामॉर्फिक रॉक, सेडिमेंट्री से ही बनती है और इग्नियस से ही बनती है। अब देखो आगे क्या होता है, यहाँ समझेंगे। यहाँ क्या कहानी बन रही है कि ये देखो, अगर ये यहाँ नहीं लिखा है तो ये थर्ड है बेसिकली, ये फोर्थ पॉइंट है। अब यहाँ क्या है कि सबसे पहले आप यहाँ ये देख रहे हो तो ये जो मैग्मा चैम्बर है यहाँ अर्थ के अंदर अगर हम बात करते हैं तो ये अर्थ में जो मैग्मा चैम्बर है यहाँ से मैग्मा बाहर आता है और ठंडा हो जाता है। और आप यहाँ देख रहे हो कि जब मैग्मा ठंडा हो रहा है तो बेसिकली क्या है, वो एक चट्टान की तरह वहां पड़ा हुआ है। फिर क्या हो रहा है, उसमें बारिश हो रही है, हवाएं चल रही, तो बेसिकली वो क्या हो रहा है, टूट रहा है। तो यहाँ ये सबसे पहले जो रॉक मिल रही है ये हमारी कौन सी रॉक हो गई फर्स्ट नंबर पे, यहाँ पे आप देखोगे तो ये हो गई इग्नियस रॉक, ठीक, by cooling and solidification of magma.
तो ये हमारी क्या बन गई? इग्नियस रॉक। अब ये इग्नियस रॉक टूटेगी तो टूटने से क्या बनती है? टूटने से ये बन गई क्या? सेडिमेंट्री रॉक। अब ये देखो आप सेडिमेंट्स है नहीं है, अब ये सेडिमेंट्स जो थर्ड नंबर पे यहाँ लिखा हुआ है, ये सेडिमेंट्स क्या करेंगे, यहाँ आप देखो ये बिल्कुल एक तरीके से ना सारे ज्वाइन होते जाएँगे, layer to layer, layer to layer, layer to layer, layer to layer structure चलता चला जाएगा। इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? लिथिफिकेशन। इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? लिथिफिकेशन। अब यहाँ आप देखोगे ना तो ये जो सेडिमेंट्स हैं ये किसमें आ रहे हैं? ये एक लेयर की फॉर्म में आ रहे हैं। तो हमारी जो सेडिमेंट्री रॉक है वो हमें लेयर्स की फॉर्म में देखने को मिलती है। ठीक, अब क्या आ रहा है, under extreme heat and pressure, तो हमारी जो सेडिमेंट्री रॉक है वो किसमें चेंज होती है? मेटामॉर्फिक रॉक में। तो हमारी जो सेडिमेंट्री रॉक है किसमें चेंज हो गई? मेटा। तो सेडिमेंट्री रॉक हमारी किसमें चेंज होती है? मेटामॉर्फिक में। और यही मेटामॉर्फिक रॉक अगर आप ध्यान से देखोगे ना तो मेटामॉर्फिक रॉक दोबारा से, अब देखो जैसे यहाँ पे क्या है, अगर हम बात करते हैं तो ये हमारा, ये मान लो एक पहाड़ जैसा स्ट्रक्चर है। अब यहाँ से लावा निकला और लावा निकलने के बाद यहाँ पे क्या हो गया, आके ठंडा हो गया। ठंडा होने के बाद जब इसके सेडिमेंट्स यहाँ इकट्ठे हो गए ये, और ये क्या है, ये लगातार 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 इस तरीके से इकट्ठे होते जा रहे हैं। अब हम क्या कह रहे हैं कि ये सेडिमेंट्री रॉक तो बन गई, लेकिन इसके नीचे अब यहाँ देखो क्या होगा, ये जो जगह है यहाँ ऊपर से क्या लगता है प्रेशर, और नीचे यहाँ आप क्रस्ट में देखोगे तो क्या है, हीट। तो ये वाली जो रॉक है मेटामॉर्फिक, इसे हम क्या कहेंगे फिर बाद में, मेटामॉर्फिक। तो ये मेटामॉर्फिक में चेंज आएगी। और फिर क्या होता है, ये जो क्रस्ट है यहाँ की, ये क्या होती है, टूट जाती है और ये इसके अंदर चला, मतलब क्रस्ट इसको एक तरीके से खत्म कर देती है, क्रस्ट खा जाती है इसको। तो ये क्या हो जाता है, खत्म, और दोबारा से ही मेटामॉर्फिक रॉक किसमें कन्वर्ट हो जाती है, इग्नियस रॉक में। ठीक है, तो ये पूरा प्रोसेस होता है। अब हम लोग क्या पढ़ते हैं कि सबसे पहले इग्नियस रॉक, इग्नियस रॉक कैसे बनी, लावा के कूल करने से इग्नियस रॉक बनती है। फिर उसके बाद उस पर वेदरिंग होती है, वेदरिंग मतलब होता है रॉक का टूटना, वो क्या बनता है, सेडिमेंट्स। फिर सेडिमेंट्स ही क्या लेयर टू लेयर डिपॉजिट होती रहती है, तो क्या बन जाती है, सेडिमेंट्री रॉक। फिर सेडिमेंट्री रॉक आप देख रहे हो यहाँ पे जिस तरीके से मैंने बताया था कि यहाँ पे सेडिमेंट्री रॉक डिपॉजिट हो गई, और डिपॉजिट हो जाने के बाद फिर ऊपर से क्या लग रहा है, इस पे प्रेशर लग रहा है, नीचे से क्या लग रही है, हीट लग रही है। तो ये क्या हो रहा है एक तरीके से, यहाँ पे आप देखोगे ना तो ये मेटामॉर्फिक रॉक बनती जा रही है अब, और ये मेटामॉर्फिक रॉक एक समय ऐसा आएगा कि गड्ढे में गिर जाएगी और ये फिर किसमें चेंज हो जाएगी दोबारा से, मैग्मा में। तो एक तरीके से हम ये कह सकते हैं कि ये जो चीज है, और ये मैग्मा ये कहाँ चली गई, ये क्रस्ट के अंदर चली गई लावा की फॉर्म में। क्लियर हुआ? तो ये एक हमारी रॉक साइकिल होती है। ये बहुत सिंपल सा कंसेप्ट है, लेकिन लोग कंफ्यूज रहते हैं ये क्या बताना चाह रहे हैं, इसमें क्या है, तो बहुत आसानी से क्लियर हुआ हो।
नहीं हुआ हो तो एक बार कमेंट सेक्शन में लिख देना, तो हम उसका डाउट भी क्लियर करेंगे। ठीक है, तो यहाँ रॉक साइकिल समझ में आई। अब देखो इग्नियस रॉक पे थोड़ी सी थ्योरी है, ये हमें देखना है कि सॉलिडिफिकेशन ऑफ मैग्मा, हमने पहले ही पढ़ा था कि जब इग्नियस रॉक से मैग्मा क्या होता है, बाहर आ जाता है। अगर इग्नियस रॉक से मैग्मा क्या आ गया, बाहर की तरफ आ गया और ठंडा हो गया, ये लावा जब बाहर आके क्या बन जाता है, मैग्मा, और ठंडा हो जाता है। और ठंडा हो जाने के बाद आप क्या देखते हो कि एक तरीके से, एक तरीके से आप देखो मैग्मा हमारा क्या बाहर आ गया, बाहर आके लावा बन गया। तो लावा अगर आप देखोगे तो above the surface, above the surface हम क्या बोलते हैं उसको, लावा बोलते हैं। तो जो भी रॉक है वो ला-, लावा के ठंडे होने से जो बनती है उसे हम क्या बोलते हैं, इग्नियस रॉक। ठीक है, जैसे ग्रेनाइट है, गैब्रो है, बेसाल्ट है, ये बहुत क्वेश्चन आता है, मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पूछा ही जाता है कि बताइए ये कौन सी क्रॉप है, कहाँ मिल, क्रॉप सॉरी ये कौन सी रॉक है, कहाँ मिलती है, ये इग्नियस रॉक है, सेडिमेंट्री है। तो हमें एटलीस्ट पता होना चाहिए ग्रेनाइट है, बेसाल्ट है, गैब्रो है, ये हमारी किस तरह की रॉक है। तो ये हमारी इग्नियस रॉक है। ये कैसे बनती है, cooling and solidification of magma से, क्योंकि अंदर क्या होता है आप देखते हो मैग्मा, बाहर आके क्या बन जाता है वो लावा, और लावा के ठंडे होने से क्या बन जाती है, इग्नियस रॉक। क्लियर। नेक्स्ट हम देखते हैं प्लूटोनिक और इंट्रूसिव। इंट्रूसिव मतलब क्या होता है, अगर मैग्मा आया ऊपर की तरफ आया और बहुत ऊपर जाके, अभी आप देखोगे कंसेप्ट सिल्स का, डाइक्स का, तो उसमें क्या होता है ना, मैग्मा मान लो अगर ये, अगर आप रॉक देखते हो यहाँ पे, और मैग्मा ऊपर ना आके क्या अंदर ही अंदर क्या हो गया, ठंडा हो गया यहीं पे, तो ऐसी रॉक क्या होती है आपकी, इंट्रूसिव। नाम से ही क्लियर है कि ऐसी रॉक क्या है, इंट्रूसिव रॉक्स, और इन्हें हम क्या बोलते हैं एक तरीके से, प्लूटोनिक रॉक्स। ठीक है, क्लियर हुई चीजें। अब इंट्रूसिव रॉक और प्लूटोनिक रॉक्स हमारी क्या होती हैं कि यहाँ पे ये हमारी rocks basically beneath the surface है, सरफेस के अंदर होती हैं। ठीक है, तो ये क्या हो गई, प्लूटोनिक और इंट्रूसिव रॉक्स। ठीक, नेक्स्ट अगर हम देखेंगे तो हमें क्या मिलेगा, एक्सट्रूसिव रॉक या वोल्केनिक रॉक। तो एक्सट्रूसिव क्या होंगी, जो बाहर आ गई, सिंपल सी बात है। तो बाहर आने वाली रॉक अगर हम याद रखेंगे तो क्या है, बेसाल्ट। अब देखो ग्रेनाइट भी है, बेसाल्ट भी है। अगर मैं बात करूं ग्रेनाइट, तो ग्रेनाइट हमारी क्या है, ग्रेनाइट हमारी इंट्रूसिव है। ग्रेनाइट हमारी क्या है, इंट्रूसिव। जबकि बेसाल्ट अगर आप देखते हो तो बेसाल्ट हमारी क्या है, एक्सट्रूसिव। और ये दोनों ही क्या है, ये दोनों ही आपकी इग्नियस रॉक्स है। ये दोनों ही क्या है, ये दोनों ही आपकी इग्नियस रॉक्स है। ठीक है, और जो डेक्कन ट्रैप का रीजन है, आपसे क्वेश्चन ये स्टेटमेंट में पूछा जाता है, एनसीईआरटी का सीधा सीधा क्वेश्चन है कि जो डेक्कन ट्रैप का रीजन है वो कैसा है, वो बेसाल्टिक ओरिजिन का है। मतलब वहां पे जो मैग्मा है वो सरफेस के बाहर आया है, और जब बाहर आया है, बाहर आके वो ठंडा हुआ तो हम क्या बोलते हैं उसको, फाइन ग्रेन्ड है। ठीक है, तो यहाँ पे आप जो देखोगे वो कैसा मिलेगा आपको, बेसाल्टिक स्ट्रक्चर देखने को मिलता है, एक्सट्रूसिव लावा और वोल्केनिक रॉक्स।
Next sedimentary rocks, sedimentary rocks हमने पढ़ा था। अब इसमें ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछी जाती है कि मैकेनिकली फॉर्म्ड ये प्रोसेस है, ऑर्गेनिकली फॉर्म्ड और केमिकली फॉर्म्ड, तो किस किस तरीके से हमारा आ, आप कह सकते हो मोड ऑफ फॉर्मेशन है, सेडिमेंट्री रॉक्स कैसे कैसे बनती हैं। तो आप देखो सैंडस्टोन है, ये कॉन्ग्लोमरेट है, लाइमस्टोन है, शेल है, लोएस है, गेसराइट है, चौक है, limestone, coal, limestone, halite and potash. तो लाइमस्टोन आपको तीनों में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो लाइमस्टोन बहुत बार पूछा भी जाता है, तो ये हमें ध्यान रखना है कि लाइमस्टोन जो है एक सेडिमेंट्री रॉक है, ठीक है। ये रॉक साइकिल हमने पढ़ ही लिया था। अब हमने ये भी देखा था कि किस तरीके से लाइमस्टोन, लाइमस्टोन, लाइमस्टोन हमें तीनों जगह देखने को मिला है, मैकेनिकली भी, ऑर्गेनिकली भी और केमिकली भी। अब अगर आप देखते हो तो मेटामॉर्फिक रॉक में यहाँ देखो ग्रेनाइट का क्या बन गया, ग्नीस, शेल का क्या बन गया, शिस्ट, सैंडस्टोन का क्या बन गया, क्वार्ट्जाइट, लाइमस्टोन का क्या बन गया, मार्बल। ये सीधे सीधे क्वेश्चन है, डायरेक्ट क्वेश्चन आता है इन सब चीजों से कि आप बताइए ग्रेनाइट से क्या बना, ग्नीस, शेल से क्या बना, शिस्ट, सैंडस्टोन से क्या बना, क्वार्ट्जाइट, लाइमस्टोन से क्या बना, मार्बल। तो देखो ये सारी चीजें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इस वीडियो को यहीं पे खत्म करते हैं और जस्ट थोड़ा ध्यान रखिएगा कि हम इस तरह के वीडियोस लाते रहेंगे। Do like, share and subscribe. Channel को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करते रहें, जिससे कि हमें भी मोटिवेशन मिले और हम आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियोस लेके आए, मैकेनिज्म पे वीडियोस लेके आए, आपको मेंस राइटिंग प्रैक्टिस में इंप्रूवमेंट कराएं, आपके लिए ये कोशिश करें कहीं ना कहीं आप प्रीलिम्स को क्वालिफाई करो। तो ये सब चीजें बहुत जरूरी हैं, ठीक है, ठीक है, okay, thank you very much.